Hello friends, welcome to my channel Silicon Edge. मेरा नाम सुखविंदर है। आज मैं आपके सामने एक लैपटॉप का रिव्यू करूंगा। हमारे इंडियन मार्केट में बहुत ही न्यू ब्रांड है ये, और आप लोगों ने, बहुत लोगों ने सुना भी होगा इसके बारे में। फ्लिपकार्ट और अमेज़न में इसकी काफ़ी सेल लगी थी, अभी भी सेल चल रही है, अभी भी मिलते हैं आपको। बहुत लोगों ने मुझे ये क्वेश्चंस किए थे कि ये लैपटॉप कैसा है, हमें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो मैंने सोचा क्यों ना चलिए इस पर ट्राई करते हैं, एक रिव्यू बनाने का, देखते हैं कि कैसा लैपटॉप है ये। तो मैं बात कर रहा हूँ avita के ये पूरा सीरीज़ के लैपटॉप के बारे में। जो मेरे पास ये मॉडल है ये Ryzen 3 प्रोसेसर के साथ आ जाता है। इसका प्राइस है 29,990, क्योंकि ये आठ जी बी वाला वर्जन है, का एक फोर जी बी वाला वर्जन भी आता है, उसका प्राइस चौबीस हज़ार के आसपास है। इसमें क्या अच्छा है क्या बुरा है मैं सब आपके साथ डिस्कस करूंगा, मैं आपको बता दूंगा। इससे पहले कि मैं आपको इसके बारे और स्पेक्स बताऊं और ये कैसा है मैं ये बताऊं, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये है ये लैपटॉप। आपको मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बताऊँ अगर, तो build quality totally plastic build है ये, इसका कहीं भी मेटल यूज़ नहीं है। मैंने काफ़ी लोगों से सुना था कि बोल रहे थे कि बिल्ड क्वालिटी अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा फ्लेक्स फील होता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। I don't know लोग अब इसको इससे मारपीट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं पता नहीं क्या कर रहे हैं, क्योंकि नॉर्मल अगर मैंने जैसे आगे लेनोवो के भी लैपटॉप्स देखे हैं, एच पी के भी देखे हैं, एसर के भी देखे हैं। मैंने रिसेंटली एसर का एक लैपटॉप परचेज़ किया था, एसर का A three one five series का लैपटॉप था, मुझे उससे बेटर लगी इसकी build quality, specially the keyboard. उसका कीबोर्ड बहुत ही बेकार था, इसका कीबोर्ड काफ़ी सही लगा मुझे। अब देखिए प्राइस भी कम है, आपको उनतीस हज़ार से तीस हज़ार की रेंज में ये Ryzen 3 प्रोसेसर दे रहे हैं। तो देखिए मैं अगर कॉर्नर से पकड़ता हूँ देखिए, तो अगर मैं ऐसे हिला रहा हूँ इसे तो थोड़ा बहुत तो आवाज़ आएगा, ऑब्वियस बात है प्लास्टिक है। अब एक कॉर्नर से अगर मैं पकड़ता हूँ तो थोड़ा तो फ्लेक्स होगा बॉडी में, तो हल्का सा फील होगा। अब मेरे पास Asus का ए फिफ्टीन लैपटॉप है, गेमिंग लैपटॉप है, वो भी फुल्ली प्लास्टिक बिल्ड है, उसको भी अगर मैं ऐसे पकड़ के प्रेस करूंगा तो मुझे उसमें भी फील होगा कि हाँ फ्लेक्स आ रहा है। तो उसका मतलब ये नहीं कि बिल्ड क्वालिटी बेकार है, ऐसा नहीं होता है। और देखिए कितना स्लिम ट्रिम लैपटॉप है, कितना स्लिम बनाया है देखिए, काफ़ी लाइट वेट है, 1.3 केजी का वेट है इसका, बहुत ही लाइट। देखिए मैं एक हाथ से कितना आराम से इसे उठा पा रहा हूँ। तो पोर्टेबिलिटी के मामले में तो कोई कंप्लेंट्स नहीं, बहुत सही बनाया है। और ऊपर की अगर बात करें, ऊपर आपको देखिए avita की ब्रांडिंग मिल जाती है देखिए। और मैं आपको ऊपर भी दिखाऊँ, देखिए इतना ज़्यादा फ्लेक्स नहीं है, देखिए मैं इतना प्रेस कर रहा हूँ। अब आपको लैपटॉप के ऊपर बैठना तो नहीं है ना, ऑब्वियस बात है, उसे यूज़ करोगे, उसके ऊपर बैठोगे तो नहीं ना। अगर बात करते हैं पोर्ट्स की, तो आपको लेफ्ट हैंड साइड में एक U S B A port मिलता है जो कि U S B three point zero port है। आपको एक three point five M M headphone jack मिलता है जो कि माइक एंड हेडफोन दोनों सपोर्ट करता है। एक micro S D card slot मिलता है। अब यहाँ बस एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसमें जो micro S D card reader मिलता है ना आपको, वो U S B two point zero support करता है। अगर राइट साइड की बात करें तो राइट साइड आपको H D M I port मिलता है, एक टाइप सी पोर्ट मिलता है, साथ में आपको एक U S B A port again मिल जाता है। तो ये भी full size U S B port है जो कि U S B three point zero port है। तो आपको पोर्ट्स के मामले में भी इतना डाउनग्रेडेड नहीं है ये। दो U S B A port दिए गए हैं, टाइप सी पोर्ट आपको मिलता है, एच डी एम आई फुल मिल जाता है, फुल एच डी एम आई मिल जाता है, तो यहाँ भी कोई कंप्लेंट्स नहीं है। मुझे नहीं लगता है कि किसी भी एंगल से AVITA ने कुछ कॉम्प्रोमाइज़ किया इस, इस चीज़ों में। स्पेक्स के मामले में बहुत सही है। बात करते हैं कीबोर्ड की, तो मुझे कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक लगी। नॉर्मली जैसे बाकी मैंने इस प्राइस के लैपटॉप्स यूज़ किए हैं उसी तरह के हैं, बल्कि मुझे एसर से तो बेटर लगा है ये। अब इसके बाद अगर टच पैड की बात करते हैं, आपको बटन्स जो होते हैं लेफ्ट और राइट क्लिक टच पैड के नीचे मिल जाते हैं। तो यहाँ का क्लिक करूँगा तो लेफ्ट है और यहाँ राइट राइट क्लिक है। और टच पैड भी नॉर्मल ही है, कुछ मैं कंप्लेंट्स नहीं बोलूँगा, टच पैड इतना ख़राब नहीं है, ठीक ठाक टच पैड है। और ये गेस्चर सपोर्ट करता है, two fingers, three fingers, four fingers आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, आराम से ये सपोर्ट करता है। अगर बात करते हैं स्क्रीन की, तो देखिए ये भी एक यूएसपी है इसका। इस पर 14 इंच की फुल एचडी स्क्रीन मिलती है, प्लस ये आईपीएस स्क्रीन है। हाँ, ये आईपीएस स्क्रीन सपोर्ट करते हैं, तो स्क्रीन क्वालिटी बहुत सही है। अगर मैं इतनी भी साइड से देख रहा हूँ तो मुझे नेगेटिव होते हुए नहीं नजर आ रहा है, बहुत सही क्वालिटी मिलती है स्क्रीन की। स्क्रीन में मैं इसे फाइव आउट ऑफ फाइव दूंगा, बहुत बढ़िया है स्क्रीन। बस एक बहुत लोग कंप्लेन करते हैं कि स्क्रीन ब्लीडिंग इशू होता है, मतलब अगर आप मान लीजिए फुल ब्लैक स्क्रीन कर लेते हो, मीन्स कुछ ब्लैक डिस्प्ले करते हो वॉल पर, और आप लाइट ऑफ करोगे अगर रूम की और आप ध्यान से देखोगे तो आपको कहीं कहीं थोड़ा बहुत स्क्रीन ब्लीडिंग दिखेगा, लेकिन वो स्क्रीन का इशू नहीं होता है, ये आपको समझना होगा। एक्चुअली ये प्लास्टिक बिल्ड है, तो जो बैक सपोर्ट होता है ना स्क्रीन का, क्योंकि प्लास्टिक बिल्ड है तो जहाँ जहाँ स्क्रूज लगे हुए हैं वहाँ से थोड़ा, तो वहीं पर आपको वो स्क्रीन ब्लीडिंग फील होता है। वो नॉर्मली भी होता है, अगर मैं नॉर्मली भी इसे प्रेस करूँगा यहाँ पर तो देखिए ये किसी भी स्क्रीन में होता है, किसी भी एलसीडी एलईडी स्क्रीन में ये चीज़ होती है। तो ये इसलिए मेटल बॉडी वाले जो लैपटॉप होते हैं ना उसमें ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि वहाँ पूरी अच्छी सपोर्ट रहती है पीछे में। इनमें क्या है, प्लास्टिक है तो थोड़ा सा फ्लेक्स रहता है, उस कारण से स्क्रीन ब्लीडिंग होती है। लेकिन वो स्क्रीन ब्लीडिंग आपको नॉर्मल अगर आप कुछ देख रहे हो लैपटॉप में तो नहीं दिखेगी। देखिए यहाँ कहीं कुछ पता नहीं चलेगा, बस वो कहाँ नज़र आती है जहाँ पूरा ब्लैक डिस्प्ले है, फुल ब्लैक, और थोड़ा बहुत आपको कॉर्नर्स में हल्का बहुत स्क्रीन ब्लीडिंग दिखेगी। साथ साथ आपको एक सिंगल एलईडी इंडिकेटर मिलता है ऊपर में, जो आपको पावर स्टेटस बताता, बताता है। यहाँ कोई हार्ड डिस्क के लिए अलग से एलईडी इंडिकेटर नहीं दिया गया है। इसके बाद अगर आते हैं, बात करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट स्पेक्स होते हैं, प्रोसेसर, रैम, मदरबोर्ड। प्रोसेसर इसमें आपको मिलता है Ryzen थ्री। Ryzen थ्री में एक चीज़ ध्यान देने वाली है, मैंने ये जो लैपटॉप मंगवाया है मैंने AVITA की साइट में भी देखा है और अमेजोन और फ्लिपकार्ट में भी देखा है, सेम मॉडल में Ryzen थर्टी टू हंड्रेड या फिर थर्टी फाइव हंड्रेड यू मिलता है, लेकिन मैंने जब ये मंगाया तो मुझे Ryzen thirty three hundred U मिला है। बहुत सही प्रोसेसर है। मैं आपको आगे बेंचमार्क्स दिखा दूंगा, आपको आइडिया हो जाएगा बेंचमार्क्स से कि कितना अच्छा परफॉर्मिंग प्रोसेसर है ये। तो इस पर आपको इनबिल्ट ग्राफिक्स मिलती है जो कि वेगा सिक्स ग्राफिक्स है, बहुत सही है। इनबिल्ट ग्राफिक्स भी इनका बहुत सही है। रैम की अगर बात करें, इसमें आठ G B D D R four RAM लगी हुई है, मीन्स मैं गलत बोल रहा हूँ, लगी नहीं हुई है, इस पर इनबिल्ट है, मदरबोर्ड में ही सोल्डर की हुई रैम है। आप इसकी रैम अपने हिसाब से चेंज नहीं कर सकते और ये रैम डुअल चैनल में चल रही है। इसके बाद अगर बात करते हैं स्टोरेज की, तो इस पे जो इनबिल्ट स्टोरेज है वो है टू फिफ्टी सिक्स जी बी की साटा एस एस डी लगी हुई है जो कि एम टू स्लॉट में लगी हुई है।
और आपको एक चीज़ ध्यान देनी है कि इसके जो मदरबोर्ड में एम टू स्लॉट है वो N V M E S S D support नहीं करता है, तो इस पर आप सिर्फ साटा बेस्ड एस एस डीज लगा सकते हो। तो उससे क्या होता है कि जो स्पीड डिफरेंस है बहुत है, आपको इस पर जो स्पीड मिलेगी उस पोर्ट में वो मैक्सिमम 600 हंड्रेड एम बी पर सेकेंड जो पोर्ट की ही मैक्सिमम स्पीड है उस तक अचीव कर सकते हैं। इसके बाद अगर बात करते हैं कि इस पर आपको विंडोज़ कौन सा मिलता है, तो देखिए यहाँ भी बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि AVITA ने मेंशन किया इस पर विंडोज़ होम एस एडिशन है, तो लोग कंफ्यूज होते हैं एस एडिशन क्या है, मैं कुछ डाल पाऊंगा नहीं डाल पाऊंगा, क्या सिस्टम है क्या नहीं है, अगर मैं दूसरा विंडोज़ डालता हूँ तो चलेगा कि नहीं चलेगा। तो देखिए मैंने क्या किया, इस लैपटॉप में विंडोज़ होम एस था तो मैंने उसको कन्वर्ट कर लिया है विंडोज़ होम नॉर्मल एडिशन में। वो आप कर सकते हो, मैं आपको अपना उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा कैसे आपको करना है। तो देखिए मैंने उसके बाद विंडोज़ होम सिंगल लैंग्वेज डाला हुआ है, Windows ten home single language, और ये ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो गया है। That means आप इस पर आराम से नॉर्मल विंडोज़ चला सकते हो, कोई कंप्लेंट्स नहीं रहेंगी, अच्छा चलता है। बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि एक बार आप अगर S Mode से बाहर निकल जाते हो तो आप वापस S Mode में नहीं जा सकते। इसके बाद इस पे जो स्पीकर्स मिलते हैं, इस पे दो स्पीकर्स हैं जो कि नीचे की तरफ दिए हुए हैं, दो स्पीकर्स, ये 0.8 वाट के स्पीकर्स हैं। तो साउंड क्वालिटी अच्छी है, बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है लेकिन ठीक है। आपको इस पर ब्लूटूथ 4.2 मिलता है, वाईफाई डुअल बैंड मिलता है, मीन्स आप 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों के बैंड वाले राउटर से इन्हें कनेक्ट कर पाओगे, कोई कंप्लेंट्स नहीं रहेंगी। और वाईफाई की अगर बात करते हो तो एक छोटी सी कंप्लेंट मुझे जो लगी, इसका वाईफाई का जो सिग्नल रिसीवर है ना थोड़ा कमज़ोर है, मीन्स आपको राउटर के थोड़े करीब रहना पड़ सकता है तब ये फुल स्पीड में काम करते हैं वाईफाई। वेबकैम जिसमें आपको मिलता है ये वीजीए वेबकैम है, वेबकैम में तो ज़्यादा कुछ नहीं रहता है, नॉर्मल सा वेबकैम होता है, कुछ हाई क्वालिटी का वेबकैम तो नहीं है, काम चलाओ वेबकैम है। अब बात करते हैं बैटरी की, तो देखिए बैटरी में कंपनीज बहुत कुछ मेंशन करती हैं। AVITA ने भी बोला है कि ये आठ घंटे चलते हैं, लेकिन मैंने जो अपनी टेस्टिंग में नहीं यूज़ किया, मीन्स मैंने थोड़ा लोड दे के टेस्ट किया था, मैंने सिर्फ सीपीयू को लोड दिया हंड्रेड परसेंट, तो अगर सीपीयू को हंड्रेड परसेंट लोड दे रहा था तो मुझे अराउंड ढाई घंटे का बैकअप मिला, ढाई से तीन घंटे चल जाते हैं। तो अगर आप यूज़ करोगे, आप नॉर्मली हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन तो नहीं करोगे पूरा फुल टाइम, इंटरनेट में कुछ काम करोगे, थोड़ा बहुत इधर उधर यूज़ करोगे, ये चार से पाँच घंटे आराम से चल जाएगा। चार्जिंग में थोड़ा सा मुझे लगा कि बहुत स्लो चार्ज करते हैं, इसे फुल चार्ज होने में ढाई घंटा लग जाते हैं, कोई फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं है इसमें, तो वहाँ आपको थोड़ा टाइम लग सकता है, ढाई घंटे से फुल चार्ज होने में लग जाता है। इस पर जो बैटरी इनबिल्ट दी गई है वो है thirty six point seven watt hour की बैटरी। अब मैं आपको इसके थोड़े बेंचमार्क्स दिखा देता हूँ। मैंने सीने बेंच में इसे टेस्ट किया, तो इसके टेस्टिंग में मैंने देखा कि ये इवन की Ryzen seven thirty seven hundred U processor का जो लैपटॉप आता है ना, मेरे पास AVITA का लिबर सीरीज का लैपटॉप है एक जो thirty seven hundred U support करता है प्रोसेसर, उसके कंपैरिजन में एग्जैक्टली सेम स्पीड मिल रही थी, मीन्स थोड़ा बहुत अप डाउन था, मीन्स उन्नीस बीस का फर्क है बोल सकते हो। जो पता नहीं एएमडी यहाँ क्या कर रही है, मुझे खास डिफरेंस नहीं लगा, बहुत थोड़ा डिफरेंस मैं आपको दिखा देता हूँ, आप इवन कंपेयर करके देख लो दोनों के स्कोर्स। ये बहुत अच्छा परफॉर्म करता थर्टी थ्री हंड्रेड यू बहुत ही सही प्रोसेसर लगा मुझे इस प्राइस में। तो आपने सिनेबेंच स्कोर देख लिया, अब चलते हैं हम, अब मैं पास मार्क का टेस्ट करके दिखाता हूँ आपको, जहाँ three D test, C P U test, memory test सब हो जाता है, तो वहाँ देख लो, वहाँ भी आपको आइडिया हो जाएगा कंपेरिजन में कैसे हैं ये। तो आपने देखा कितने अच्छे खासे पॉइंट मिलते हैं इसको पास मार्क में भी। तो प्रोसेसर इसका काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, परफॉर्मिंग प्रोसेसर है। अगर आप इवन की वीडियो एडिटिंग भी वगैरह भी करना चाहोगे तो आप आराम से इसमें कर पाओगे, आपको कंप्लेंट्स नहीं आएंगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ एक और चीज़। बहुत लोग सोच रहे होंगे कि इस प्राइस का ये लैपटॉप है, इनबिल्ट ग्राफिक्स है, A M D Vega six graphics है इसमें, तो क्या इसमें जी टी ए फाइव चलेगा? तो मैंने वो भी चलाया इसमें, थर्टी एफ पी एस तक सपोर्ट कर रहा था आराम से, तो प्लेबल है, आप नॉर्मल सेटिंग्स में उसे प्ले कर पाओगे। तो आप समझ रहे हो इसकी ग्राफिक्स इस प्राइस के लैपटॉप के हिसाब से तो बहुत सही है। तो मेरे हिसाब से तो AVITA का लैपटॉप अच्छा है ये वाला, स्पेक्स बहुत बढ़िया है इसके। और सबसे बड़ी बात है ये आपको दो साल की वारंटी दे रहे हैं, तो इनकेस कुछ हो भी जाता है इन फ्यूचर तो आपको इशू नहीं आएगा। तो देखिए मेरे हिसाब से तो कोई कंप्लेंट्स नहीं है इस लैपटॉप में। इसमें मैंने गेमिंग करके देखी, परफॉर्मेंस टेस्ट करके देखा, ये 75 से ऊपर नहीं जा रहे थे टेम्परेचर में। इसका फ़ैन अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा था और यहाँ भी कोई इशूज़ नहीं है। मुझे बहुत सही लगा ये laptop.
All set. Phone it in.
I'm making the call.
All right, we gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money.
Slow and steady, T. Slow and steady.
That's the score. Remember, just the non-sequential bills. Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
What's the holdup? Coming out, B!
Give it up! I got him! Ah. I saw your face. I'll remember you. You get a thousand.
तो देखिए आपने सब टेस्टिंग वगैरह देख ली इसकी, बिल्ड क्वालिटी में मैंने आपको बता दिया, इतना भी ख़राब नहीं है बिल्ड क्वालिटी, थोड़ा बहुत तो फ्लेक्स होगा। इस प्राइस में ये स्पेक्स ये मैं अपनी तरफ से फुल रिकमेंड करता हूँ, आप आराम से ले लो। तो ये था मेरा एक रिव्यू इस AVITA के पूरा सीरीज़ के लैपटॉप का। होप आपको आइडिया हो गया कैसा है लैपटॉप। कुछ क्वेरीज होंगी तो आप प्लीज़ कमेंट में पूछ सकते हो मुझे, मैं उनके आंसर करने की कोशिश करूँगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियोज़ ला पाऊँ। Thank you friends, bye bye.